एक बार सुवामी बिवेकानन जी कहीं जा रहेते हैं कहीं पिरीज से जा रहेते हैं बहुत छोटा पिरीज होता है उस पिरीज के एक तरफ गहरा पानी होता है सुवामी जी के पिछे वहां कुछ बंदर पढ़ जाते हैं स्वामी जी अपने आपको बचाने के लिए उन बंदरों से दूर भागने की कोशिस करते हैं तभी सामने से एक परशन आता है और स्वामी जी को भोलता है कि तुम इन बंदरों से डरो मत तुम जितना डरोगे ये बंदर तुमको उतना ही डराएंगे इनका सामना करोगे बंदर भाग जाएंगे इनका सामना करो इनसे डरो मत तो स्वामी जी बंदरों को सामना करने के लिए उनकी तरफ दिखते हैं और उनकी आँखों में आख डालकर चिलाते हैं और वो बंदर धीरे धीरे कायव हो जाते हैं तो हमारे जिन्दगी में नेगेटिव थाउट भी ये बंदरों की तरह है आप जितना ये बंदरों से डरोगे ये आपके पीछे आते रहेंगे लेकिन रुक कर मूल कर इनके पीछे सामना करोगे यानि जो नेगेटिव थाउट आ रहा है उनका सामना करोगे कि आने दो जितना नेगेटिव थाउट आ रहा है आने दो 100 नेगेटिव थाउट आ रहा है आने दो कि ए हो जाएगा ओ हो जाएगा एगरा वेगरा मैं नहीं डरने वाला क्योंकि मैं एक positive thought पकड़के रखा है जो बहुत ज़्यादा powerful है मैं जो करना चाहता हूँ अपनी life में वो जो positive thought है वो उन हजार negative thought से बहुत ज़्यादा बड़ा है दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो इसे like करें अगर मेरी आवाज को पहली वार सुन रहे हैं तो study इंडिया अड़ा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे इसी तरह आपको वीडियो मिलती रहे गई चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में बीस्यू आल दा वेश्ट थैंक्स